बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to the video session Cantab Publishers. Before we start, you need these three books with you. सबसे पहले प्यारे बच्चों आपके पास जनरल साइंस की बुक होनी चाहिए। Second thing is summer pack, because nowadays you are sitting at home, तो आप लोगों के पास समर पैक भी हो तो ज्यादा अच्छा है, बहुत अच्छा है। और तीसरी चीज है प्यारे बच्चों रिसोर्स पैक। ये रिसोर्स पैक जो है this is for the teachers, लेकिन आजकल आप लोग घरों पे हैं तो आपके वालिद, आपके पेरेंट्स, आपके बहन भाई कोई भी इसको डाउनलोड कर सकता है from the website of Cantab Publishers. Today we are going to learn a very interesting topic, and today's topic is the characteristics of animals and plants. पिछले दिन हमने पढ़ा था about the needs और the factors for living things. आज हम पढ़ेंगे कि एनिमल्स और प्लांट्स में कि क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं और उन कैरेक्टरिस्टिक्स को मेनली हम लेंगे कि उनमें कॉमन क्या है और उनमें डिफरेंट क्या है। And this is also a very interesting topic. तो my dear student, सबसे पहला फैक्टर आप लोग मुझे बता दें, प्लांट्स आर लिविंग और non living? Yeah, of course plants are living things, animals are also living things. Number two, second difference क्या है? यानी दे रिप्रोड्यूस, इनसे नए बच्चे, नए ट्रीज, नए प्लांट्स पैदा होते नहीं होते हैं, और एनिमल से भी पैदा होते हैं। So both are, this characteristic is also common. उसके बाद ये है कि इनसे भी वेस्ट प्रोडक्ट निकलता है और इनसे भी वेस्ट प्रोडक्ट निकलता है, यानी इसमें एज I stated earlier इनका वेस्ट जो है वो बड़ा जबरदस्त है। हमारे लिए क्या है? हमारे लिए ऑक्सीजन है। और इनका वेस्ट क्या है एनिमल्स का? That is carbon dioxide along with other waste products. और इसके बाद क्या है मेरे प्यारे बच्चों, ये दोनों ब्रीथ करते हैं, यानी इनको भी चाहिए एयर चाहिए और इनको भी एयर चाहिए। So they both need these things combinedly, यानी जो रिक्वायरमेंट्स प्लांट्स की हैं कुछ वही रिक्वायरमेंट्स किसकी हैं, वो एनिमल्स की भी हैं, या वही कैरेक्टरिस्टिक्स प्लांट्स की भी हैं, वही एनिमल्स की भी हैं। लेकिन there are some differences also, यानी you just have a look on the text and you will realize and you will understand. Plants जो हैं they make their own food. Plants जो है वो क्या करते हैं प्यारे बच्चों, in the presence of sunlight they prepare their own food, जबकि animals can not prepare their own food. Animals क्या करते हैं, प्लांट्स से खुराक लेते हैं, या कुछ एनिमल्स और एनिमल्स को भी खा जाते हैं। और नेक्स्ट वन is क्या है, Animals can freely move, एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं और एक जगह को छोड़ के, यानी वो ट्रेवल कर सकते हैं। जबकि प्लांट्स क्या करते हैं, वो ट्रेवल नहीं कर सकते एक दूसरे। हाँ, उनको अगर जिस जहां से सनलाइट पड़ते हैं तो उनके जो लीव्स हैं, जो उनके स्टेम है, वो उस तरह बेंड हो जाते हैं। और दूसरी चीज, ये इनके जो रूट्स हैं वो नीचे जाते हैं, लिहाजा एक्टिव मूवमेंट प्लांट्स में नहीं होती जबकि एनिमल्स में होती हैं। और उसके बाद both plants and animals are made up of cells, but plant cells do not have, yeah, हमने वन क्लास में पढ़ा था कि बिल्डिंग ब्लॉक्स इनके भी सेल्स हैं, लेकिन इनके सेल को क्या कहते हैं? प्लांट सेल। और एनिमल वाले को क्या कहते हैं? एनिमल सेल। हाँ, थोड़ा सा प्लांट सेल में और एनिमल सेल में फर्क होता है, और वो किस चीज का होता है कि प्लांट सेल में एक इजाफी वॉल होता है, जिस वॉल को क्या कहते हैं? सेल वॉल कहते हैं। So my dear student, these are the common factors and different factors between plants and animals. हम आगे जाते हैं and we will see that another uh, too many other things जो कि कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिनकी बुनियाद पे हम डिफरेंशिएट करेंगे between plants and animals. In this case हम एक एग्जांपल लेंगे और वो एग्जांपल यहाँ पे आपको नजर आ रहा है। That is one side पे हमने एनिमल से पिजन लिया है और प्लांट से हमने गवा ट्री लिया हुआ है। यानी अभी हम कबूतर और अमरूद के बीच फर्क देखेंगे और कौन-कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स पे देखेंगे। Number one, growth. So my dear students, they both grow, यानी पिजन भी ग्रो करते हैं लेकिन किस चीज से? अंडे से। और गवा ग्रो करता है किस चीज से? सीड से। अब ये ग्रो भी है, कॉमन भी है और थोड़ी सी डिफरेंट भी है। And number two, reproduce, reproduction, यानी पिजन के भी बच्चे पैदा होते हैं और गवा की भी बच्चे पैदा होते हैं। गवा क्या करता है? उस सीड से दूसरे प्लांट बनते हैं, जबकि पिजन के अंडे से और बच्चे पैदा होते हैं। और उसके बाद very interesting my dear student, that is movements. हमने जो एनिमल प्लांट के बारे में पढ़ा था, यानी पिजन क्या करता है, वो मूव करता है, वो चल भी सकते हैं, वो फ्लाई भी कर सकते हैं, जबकि ट्रीज जो है वो एक्टिव मूवमेंट तो नहीं कर सकते। हाँ, इनके जो फ्लावर्स हैं वो क्लोज और बंद होते हैं तो वो मूवमेंट है। यानी एक लम्हा अगर तुम देखो तो आपको इस तरह की चीज नजर आती है, यानी ये कली होती है गुलाब की, और अगले दिन इसी को, इसी को अगर तुम देखोगे तो ये आपको कैसे नजर आएगा? ये आपको पूरा फ्लावर, ये इसका खुल जाना बगैर मूवमेंट के तो पॉसिबल नहीं है। So my dear students, plants also क्या करते हैं, वो भी मूवमेंट करते हैं, लेकिन इस तरह, इस तरह एक्टिव मूवमेंट नहीं कर सकते जिस तरह एनिमल्स करते हैं। जाते हैं नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक की तरफ, and that is called as sense and response. यानी अगर किसी स्टिमुलाई को देखते हैं तो स्टिमुली को यानी उनके लिए रिस्पॉन्ड करते हैं। प्ला-, अ, पिजन क्या करती है मेरे प्यारे बच्चों, वो क्या करती है, वो चीजों को देख भी सकती है, वो सुन भी सकती है, स्मेल भी कर सकती है, और अगर कोई उनको खतरा होता है तो वहां से उड़ भी सकते हैं। जबकि ट्री के जो होते हैं वो, अ, वो भी सेंसिटिव होते हैं, एज I stated earlier, कि अगर उनके पत्ते कहीं से लाइट आती है तो उनकी तरफ बेंड हो जाती है, और इनके जो रूट्स होते हैं वो जमीन की तरफ अगर कहीं, अ, नजदीक पानी नहीं मिलता, पानी थोड़ा दूर है, तो उनके जो रूट्स होते हैं वो थोड़ा और दूर चले जाते हैं, लिहाजा वो सेंस और रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। और उसके बाद my dear student, that is respiration, यानी द प्रोसेस ऑफ इनहेलेशन, कि हम ऑक्सीजन अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। पौधे क्या करते हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन निकालते हैं। इसी तरीके से ये एक्स-, एक्सक्रीशन भी कर सकते हैं, यानी see the next page and you will, you will find here. तो एक्सक्रीशन में पिजन क्या करता है, वेस्ट प्रोडक्ट को क्या करता है, एक्सक्रीट करता है। इसकी जो ड्रॉपिंग्स होती हैं, आप लोगों ने कभी, अम, पिजन या पिजन के अलावा बाकी चीजों की भी, अ, ड्रॉपिंग्स देखी होंगी, यानी उसकी जो पिशी पोटी होती हैं, these are called like waste products. और उसके बाद यानी with the help of mouth exchange of gases, as I stated, oxygen लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। इस और यहां पे थोड़ा सा डिफरेंट है, guava trees excrete waste gases into the air and from the leaves, यानी वो अपने पत्तों से करती हैं। और harmful chemicals are stored in its leaves, they are excreted when कुछ, अ, उसके अंदर प्यारे बच्चों यानी सारी चीजें हवा में नहीं करती, ये कुछ उनमें जो हार्मफुल केमिकल्स होती हैं वो उनके पत्तों में, उनके लीव्स में स्टोर हो जाते हैं। जब वो लीव्स जमीन पे गिरते हैं तो उसके साथ वो नीचे जमीन पे गिर जाते हैं।
So my dear students, you saw the different characteristics और उसमें पहला क्या था? Growth, reproduction, movements, sense and response, respiration and excretion. One, two, three, four, five, six. So my dear student, remember these are the six physical factors कि जिसमें प्लांट्स और एनिमल्स आपस में मुख्तलिफ हैं। And now this is the turn time of summer pack. और अब समर पैक में जाएं और इसके साथ जो क्वेश्चन मांगा गया है उसको सॉल्व कर लें ताकि at the end of the vacations it show it you show it to your teachers. So best of luck my dear students. Allah Hafiz.